अक्सर देखा जाता है कि कई लोग अपने हाथों में कई तरीके की अंगूठी को धारण करते हैं कई लोग सोने की तो कई चांदी की तो वहीं कई लोग रतनों को भी धारण करते हैं ऐसे में कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो अपने हाथों में लोहे का चल्ला या शनी का चल्ला या फिर कुछ लोग जिसे घोडे की नाल की अंगूठी कहते हैं वो भी पहनते हैं जोतिश की अनुसार, शनी की ढईया, साढ़े साती, दशा, महादशा या अंतरदशा में तमाम तरह की परिशानियों से बचने के लिए लोहिक का छल्ला का धारण किया जाता है और आज हम आपको अपने इस रिपोर्ट में इस छल्ले के कुछ अद्भुत फायदे बताने जा रहे हैं अगर आपने भी अपने हाथों में इस छल्ले को पहना हुआ है तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है जी हाँ आपको बता दे जब आप अपने हाथों में चांदी का छल्ला पहनते हैं तो इससे कुंड़ी में सूर्य, शुक्र और बुद्ध आपके मजबूत होते हैं और ऐसे में अगर आप लोही का छल्ला धारण करते हैं तो ये आपके लिए नुकसान दायक हो सकता है लोही का छल्ला जब बुद्ध और राहु हो तो छल्ला बेजोड रहता है लोही का, जी हाँ आपके लिए लोही का छल्ला बहुत ही जादा जरूरी हो जाता है जब आपका बुद्ध और राहु कंजोर हो आपको ये भी बता दे बारवा भाव राहु का घर माना जाता है लोही का छल्ला बुद्ध शनी का है बुद्ध अगर बारवे भाव में है तो आपको लोही का छल्ला बरबाद कर सकता है ये भी हम आपको बता देते हैं कि क्यूं आपको ये छल्ला धारन करना चाहिए सामानने तोर पर इसका प्रयोग शनी, राहु और केतु के दुश्प्रभाव और बुरी आत्माओं से बचने के लिए खिया जाता है अगर आपके साथ भी ऐसी कोई समस्या है तो आप सरूर धारन करें ये भी बता देते हैं आपको किस उंगली में धारन करना चाहिए हमेशा छल्ले को दाहिनी हाथ की मध्यमा उंगली में धारन करना चाहिए क्योंकि इसी उंगली के नीचे शनी बर्वत होता है कब धारण करना है ये भी बता देते हैं शनिवार के दिन शाम के समय से धारण करे इसके लिए पुश्य अनुराधा उत्रा भाद प्रद और रोहिनी नक्षत्र सर्व श्रेष्ट बताए गए हैं नेक्स्ट नाइन स्प्रीच्छोल से आर्तिक रिपूर्ट